हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक को बढ़ा सकते हो। देखो, जब भी कोई ब्लॉगर नया नया आता है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही रहती है कि भाई उसकी साइट पर ट्रैफिक ही नहीं आता है। वो आर्टिकल लिखते जाता है लेकिन ट्रैफिक नहीं आ रहा है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पे आसानी से ट्रैफिक ला सकते हो। देखो, स्टार्टिंग में तो धीरे धीरे ट्रैफिक आपको पहले दिन से ही मिल जाएगा, लेकिन जब आप लॉन्ग टर्म तक काम करते जाओगे, जो मैं इस वीडियो में बताऊँगा, तो उसको करने के बाद आपकी साइट पर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आपको मिलने वाला है। तो जितने भी लोग ब्लॉगिंग कर रहे हैं, वो वेबसाइट से पैसे कमाना चाहते हैं और अपनी साइट पर ट्रैफिक लाना चाहते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए है। कंप्लीट वो वीडियो देखें और इस वीडियो को देखने के बाद उनकी ट्रैफिक की प्रॉब्लम सॉल्व होने वाली है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो ट्रैफिक की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपको 8 स्टेप्स फॉलो करने हैं। इन 8 स्टेप्स को फॉलो करके आप बेसिकली ट्रैफिक लेना पहले दिन से शुरू कर सकते हो। सबसे पहले देखो, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि रैंक फॉर ऑर्गेनिक ट्रैफिक। सबसे पहले तो देखो, आपको सीखना होगा कि गूगल में आप रैंक कैसे करोगे, ठीक है। तो रैंक करने के लिए मैं सबसे सबसे ज़्यादा यही बोलूँगा कि अगर आपका आर्टिकल का क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है, आपको लिखने आता है, तो आपके आर्टिकल गूगल में रैंक करेंगे। अब आपको आर्टिकल कैसे लिखना है, जैसे कि आपको टाइप कर देना है गूगल में SEO friendly article कैसे लिखें। अब जब आप इस कीवर्ड को टाइप करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि bloggingskill.com पहले नंबर पर रैंक कर रहा है, पहले पेज के पहले पोजीशन पर रैंक कर रहा है। और देख सकते हो SEO friendly article कैसे लिखें, ये मेरा रैंक कर रहा है। इस आर्टिकल को आपको बेसिकली ओपन कर लेना है और इसको देख के आप समझ जाओगे कि आर्टिकल लिखना कैसे है आपको। अगर आप आर्टिकल ही नहीं लिखना जानते हो तो फिर आपको यहाँ पे ऑर्गेनिक ट्रैफिक मिलने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आपके आर्टिकल गूगल में रैंक नहीं करेंगे। गूगल में रैंक करना है तो आपको सीखना होगा कि SEO friendly article कैसे लिखते हैं जो गूगल में फास्ट रैंक करे, ठीक है। तो इस पोस्ट को आप जब पढ़ोगे ना तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा कि रैंकिंग हमें बेसिकली मिलेगी कैसे और लिखना कैसे है, ठीक है। तो इसको आपको देख लेना है। और जैसा कि आपने देखा कि मेरा ये पोस्ट गूगल के पहले पेज पर रैंक कर रहा है, ठीक है। क्यों रैंक कर रहा है? क्योंकि मैंने इसमें अपना 100% यहाँ पे एफर्ट लगाया है और अच्छे से इसको लिखा है मैंने, ठीक है। तो ये काम सबसे पहले करना है अगर आप रैंक करना चाहते हो। अब देखो, रैंकिंग के बहुत सारे रैंकिंग फैक्टर हैं, जैसे कि बैकलिंक्स हो गया, वेबसाइट की स्पीड हो गई और भी अथॉरिटी वगैरह हो गया। लेकिन अगर आपका कंटेंट अच्छा है ना तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको रैंकिंग में होने वाली है। तो कंटेंट पे आपको फोकस करना है। अब आते हैं पॉइंट नंबर 2 पे। पॉइंट नंबर 2 है हमारा सोशल मीडिया ट्रैफिक। अभी लोगों को लगता है ना सोशल मीडिया ट्रैफिक वही बताएंगे कि हाँ Facebook पे शेयर करो, इंस्टा पे शेयर करो, लेकिन देखो यार उसका एक स्ट्रेटजी है।
अगर आप सही स्ट्रेटजी लेके काम करोगे तो वो सच में वहाँ से बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगा। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ Facebook का। देखो Facebook पे आपको आना है और यहाँ पे सर्च कर लेना है शेयर ब्लॉग पोस्ट, ठीक है। बहुत से ऐसे यहाँ पे ग्रुप्स हैं जो शेयर ब्लॉग पोस्ट से रिलेटेड यहाँ पे बेसिकली वो परमिशन देते हैं कि आप ज्वाइन करो, अपने आर्टिकल को वहाँ पे शेयर कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो एक है शेयर ब्लॉग पोस्ट, इस पेज पे मैं जाता हूँ तो यहाँ पे इस पेज पे जाने के बाद आपको देखने को मिलेगा कि भाई यहाँ पे मेंबर देखो 4800 है, मतलब लगभग अप्रॉक्स 5000 लोग मेंबर यहाँ पे जुड़े हुए हैं। और इस 5000 में कोई भी बंदा आके यहाँ पे अपना आर्टिकल शेयर कर सकता है। अब आर्टिकल शेयर करने से देखो एक तो इंस्टेंटली आपको यहाँ पे ट्रैफिक मिलना शुरू हो जाएगा आपकी साइट पे। तो जब आपको जीरो ट्रैफिक मिल रहा है लेकिन आप शेयर कर रहे हो तो आपको ट्रैफिक मिलना शुरू हो जाता है। ऐसे ही आपको बहुत सारे ग्रुप्स मिलेंगे, उन ग्रुप्स में ज्वाइन करना बिल्कुल फ्री होता है। ज्वाइन करो और अपने आर्टिकल को वहाँ पे शेयर करो। अब देखो बहुत से लोग गलती क्या करते हैं कि एक ही ग्रुप में बहुत सारा आर्टिकल यहाँ पे एक ही बार में शेयर करते हैं। आपको करना क्या है, आप एक पोस्ट लिख रहे हो तो डेली के एक पोस्ट को ही आप शेयर करोगे एक ग्रुप में। अब ऐसा नहीं करोगे कि ग्रुप में स्पैम करने लगो, ग्रुप में स्पैम करोगे तो फिर आपका यहाँ पे आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपको बैन कर दिया जाएगा उस ग्रुप से। तो आपको थोड़ा अच्छे से काम करना है, ऐसा नहीं है कि आप स्पैम करने लगो। पॉइंट नंबर 3, बैकलिंक्स आपको बनाना बहुत ज़रूरी है। अब बैकलिंक्स कैसे आपकी ट्रैफिक को बढ़ा सकता है उसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि हमारी ये वेबसाइट है bloggingskill.com, और अगर कोई भी ब्लॉगिंग के बारे में लिख रहा है और मैं अपने इस वेबसाइट के किसी पोस्ट का बैकलिंक्स किसी भी अपने रिलेटेड निश पे यहाँ वहाँ पे जाके बना देता हूँ, और वो जो जहाँ पे मैंने जिस पोस्ट में मैंने अपना लिंक डलवाया है, बैकलिंक्स बनाया है, अगर वो रैंक कर रहा है, वहाँ पे ट्रैफिक आ रहा है, तो उस ट्रैफिक की वजह से मुझे भी मेरे वेबसाइट पे ट्रैफिक देखने को मिलेगा। तो इसीलिए बैकलिंक्स जब भी बनाओ तो आप अपने रिलेटेड वेबसाइट से बनाओ, और आप जब रिलेटेड वेबसाइट से ट्रैफिक बनाओगे तो आपको बैकलिंक्स बनाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा ट्रैफिक देखने को मिलेगा, और ये इससे आपकी अथॉरिटी भी बढ़ेगी आपकी वेबसाइट की। क्योंकि अब जब आप बैकलिंक्स बना रहे हो, लिंक जूस पास हो रहा है, तो ऐसे में क्या होता है कि आपके आर्टिकल जो हैं वो जो आप लिखोगे वो गूगल में ईजिली रैंक करेंगे। तो इसीलिए बैकलिंक्स को रैंकिंग फैक्टर भी माना जाता है। तो बैकलिंक्स बनाना बहुत ज़रूरी है। जो लोग बैकलिंक्स नहीं बनाते हैं वो लंबे समय तक बेसिकली ब्लॉगिंग में टिक नहीं पाते हैं, क्योंकि कुछ टाइम तक उन्हें ट्रैफिक मिलेगा और बैकलिंक्स अथॉरिटी ना होने की वजह से उनका यहाँ पे ट्रैफिक अचानक से डाउन हो जाता है। तो ये आपको काम करना होगा, लेकिन धीरे धीरे ये काम होता है, ठीक है। पॉइंट नंबर 4, ईमेल मार्केटिंग आप कर सकते हो। अब देखो ईमेल आपको कलेक्ट करना होगा।
आप अपने साइट पे ईमेल का ऑप्शन रख दीजिए, वहाँ पे लोग ईमेल डाल के सब्सक्राइब कर सकते हैं और बहुत से लोगों से ईमेल आप यहाँ पे ले सकते हैं और उन्हें ईमेल भेज के आप अपनी साइट पे ट्रैफिक बढ़ा सकते हो। जैसे कि एक तरह से वेब पुश नोटिफिकेशन होता है ना कि बहुत सारे ऑडियंस हमारा सब्सक्राइब करके रखते हैं तो वहाँ से ट्रैफिक आता है, उसी तरह से ईमेल से भी हमें ट्रैफिक आता है। ईमेल मार्केटिंग आपको करना सीखना होगा। आप यूट्यूब पे जाके सर्च करोगे ईमेल मार्केटिंग कैसे करते हैं तो आपको पूरा डिटेल जानकारी मिल जाएगी। पॉइंट नंबर 5, पाँचवा है ऑप्टिमाइज फॉर डिस्कवर। अगर आप गूगल डिस्कवर से ट्रैफिक चाहते हो ना तो आपको अपने कंटेंट को गूगल डिस्कवर के लिए ऑप्टिमाइज करना होगा। जैसे इमेजेस वगैरह आपको 1200 पिक्सल वाइड रखना है और गूगल डिस्कवर में जाने के लिए ना इंस्टेंट ट्रैफिक आप पुश करोगे ना तो गूगल डिस्कवर में जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो गूगल डिस्कवर के ऊपर मैं अपने चैनल पे वीडियो बना चुका हूँ, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो कि कैसे गूगल डिस्कवर से ट्रैफिक ला सकते हो। तो गूगल डिस्कवर के लिए भी आपको ऑप्टिमाइज करना चाहिए अपने कॉन्टेंट को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपको ट्रैफिक मिल पाए। एक बार गूगल डिस्कवर में आपका आ गया आर्टिकल तो फिर वहाँ से जो ट्रैफिक आएगा ना वो ऑर्गेनिक वगैरह सब फेल हो जाएगा उसके सामने, ठीक है। Point number 6, create web storage. Google Discover से ट्रैफिक चाहिए, इंस्टेंट ट्रैफिक चाहिए तो तुरंत आप वेब स्टोरेज बनाना शुरू करिए। नई वेबसाइट पे वेब स्टोरेज बनाने पे आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलता है और कुछ ही दिनों में, 2-4 दिनों में ही आपको ट्रैफिक मिलना शुरू हो जाता है। तो आप वेब स्टोरेज बनाइए, लेकिन उसमें अब देखिए कॉपी पेस्ट मत करिए, इमेजेस हाई क्वालिटी के रखिए और कुछ क्रिएटिव बनाने की कोशिश करिए अपने निश के अंदर ही, तभी आपको वेब स्टोरेज से यहाँ पे बेसिकली ट्रैफिक मिलेगा। Point number 7, long tail keywords को हमेशा फोकस करिए। जब भी आप देखोगे, जब भी कोई वीडियो आर्टिकल लिखता हूँ तो वहाँ पे मेरे जो कीवर्ड्स होते हैं हमेशा लॉन्ग टेल कीवर्ड को टारगेट करता हूँ ताकि मेरे आर्टिकल गूगल में रैंक करे। लॉन्ग टेल कीवर्ड पर थोड़ा रैंक करना आसान होता है और जब लॉन्ग टेल कीवर्ड्स को आप टारगेट करते हो ना तो अलग अलग कीवर्ड्स पर आपके आर्टिकल रैंक होते हैं, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको दिखाया था एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल कैसे लिखें, ये मेरा रैंक कर रहा है क्योंकि मैंने लॉन्ग टेल कीवर्ड ही टारगेट किया था अपनी साइट के अंदर, अपने पोस्ट के अंदर, ठीक है। पॉइंट नंबर 8 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंटरनल लिंकिंग आपको करना होगा। अब इंटरनल लिंकिंग होता क्या है वो पहले समझ लो। जैसे कि ये देखो, ये मेरा आर्टिकल है एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल कैसे लिखें, तो इसके अंदर देखो एसईओ क्या है ये आ रहा है ना, इसके अंदर देखो लिंक है। अब इस पर कोई भी क्लिक करेगा ना तो वो पेज कौन सा ओपन हो जाएगा, एसईओ क्या है, एसईओ की पूरी जानकारी। तो ये इंटरनल लिंकिंग है, ठीक है। अब इसके अंदर भी देखो इंटरनल लिंकिंग हुआ है, ठीक है। इंटरनल लिंकिंग आपको इस तरह से करना है बेसिकली देखो इंटरनल लिंकिंग कुछ इस तरह से करना है। ये मस्ट रीड, ये मैं पहले जब करता था इंटरनल लिंकिंग तो इस तरह से करता था, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है। जैसे कि मैंने बताया कुछ इस तरह से इंटरनल लिंक करना है। देखो ऑर्गेनिक ट्रैफिक है तो इसके अंदर मैंने यहाँ पे इंटरनल लिंक किया है। उसी तरह से आपको करना है। जैसे देखो ऑनलाइन पैसे कैसे कमाएं, तो एंकर टेक्स्ट पे आपको इंटरनल लिंकिंग करना है और एक फ्लो में करना है। जैसे आपका कोई कंटेंट चल रहा है तो उसी कंटेंट चलते हुए ऐसा इंटरनल लिंकिंग होना चाहिए कि वो सेंटेंस ब्रेक नहीं होना चाहिए, ठीक है, जो आप लाइन लिख रहे हो। तो ये काफ़ी अच्छा SEO point of view से बहुत ही ज़रूरी है और इससे आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप ट्रैफिक बढ़ाना चाहते हो, ये स्ट्रेटजी लाइफ लॉन्ग काम करेगी, हमेशा काम करेगी अगर आप इसे इम्प्लीमेंट करते हो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करिए। Blogging, SEO, make money online से रिलेटेड कंटेंट आपको देखना पसंद है तो ये चैनल आपके लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।